नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिस प्रश-, जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि केसर होता है सूखा मिश्रण। ठीक है, हमें बताना है कि जो केसर होता है वह किस चीज़ का सूखा मिश्रण होता है। ऑप्शन ए पत्ती और तना का, ऑप्शन बी पंखुड़ियों और जड़ों का, ऑप्शन सी फूल के बीज बनाने वाले भागों का और ऑप्शन डी बीज और कलियों का। तो इसका जो सही आंसर है वह है फूल के बीज बनाने वाले भागों का। ठीक है, तो केसर क्या होता है? फूल के बीज बनाने वाले भागों का सूखा मिश्रण होता है, यानी इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वह इसका बिल्कुल सही होगा। आगे बढ़ेंगे कि जो केसर है, केसर क्या है? एक प्रकार का एक मसाला है जिसे सैफ्रान क्रोकस नाम के एक पुष्प की वर्तिका और वर्तिकाग्र से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है कि केसर जो है वह एक मसाला है और इसे हम सैफ्रॉन क्रोकस नाम के पुष्प की जो वर्तिका होती है और उसका जो वर्तिकाग्र होता है उससे हम केसर को प्राप्त करते हैं। ठीक है, और इस पौधे का जो वानस्पतिक नाम है वह है क्रोकस सैटाइवस। ठीक है, तो यह भी आपको याद रखना है कि केसर का जो वानस्पतिक नाम है वो है क्रोकस सैटाइवस और जो इरिडेसी कुल के अंतर्गत आता है। और जो केसर है यह फूल के स्त्री भाग से प्राप्त किया जाता है जो कि बीज बनाने वाला भाग होता है। और केसर एक पुष्पीय और बहुवर्षीय पौधा है। ठीक है, तो केसर के पौधे के बारे में इतनी सारी जानकारी आपने प्राप्त की। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि नीचे दिए गए पौधों और उनके खाद्य भाग के युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है। यह हमें बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन ए अदरक जो कि प्रकंद, प्याज मांसलपर्ण, आलू मूल और नारियल भ्रूणपोष। ठीक है, तो इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वह है आलू। आलू क्योंकि मूल नहीं है। अब आलू है क्या? तो आलू का खाने वाला जो भाग होता है वह होता है कंद, ना कि मूल। कंद होता है एक प्रकार का तना ही होता है। ठीक है, तो आलू क्या है? एक प्रकार का तना है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा एक फल है। ठीक है, हमें बताना है कि कौन सा एक फल है। ऑप्शन ए आलू, ऑप्शन बी मूली, ऑप्शन सी भिंडी और ऑप्शन डी शकरकंद। तो इसका जो सही आंसर है वह है भिंडी। ठीक है, तो भिंडी <clears throat> इसमें से फल है, जबकि आलू, मूली और शकरकंद यह फल नहीं है। आगे बढ़ेंगे।
कि जो भिंडी का पौधा है यह कैसा होता है? एक पुष्पीय पादप है जिसका जो वानस्पतिक नाम है वह एबिल मोस्कस एस्क्यूलेंटस। ठीक है, तो भिंडी का जो वानस्पतिक नाम होता है वह होता है एबिल मोस्कस एस्कुलेंटस। ठीक है, और यह इसका फल कैप्सूल प्रकार का होता है जिसमें बीजों की संख्या अधिक होती है। इस फल का संपूर्ण भाग खाया जाता है और जो आलू होता है, आलू का खाने वाला भाग होता है तना, और मूली और शकरकंद का खाने वाला जो भाग होता है वह भाग होता है जड़। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल नहीं है? हमें बताना है कि कौन सा जो है वह सत्य फल नहीं है। ऑप्शन ए सेब, ऑप्शन बी अंगूर, ऑप्शन सी खजूर और ऑप्शन डी आलू बुखारा। तो इसका जो सही आंसर है वह सेब, यानी सेब जो है वह सत्य फल यानी सच्चा फल नहीं है, यह एक असत्य फल है। आगे बढ़ेंगे कि जब फल के निर्माण में अंडाशय के अलावा कुछ अन्य भाग शामिल हों तो ऐसे फल को असत्य फल यानी फॉल्स फ्रूट कहते हैं। ठीक है, तो जब कोई फल का निर्माण होता है तो उसमें अंडाशय के अलावा कुछ अन्य भाग भी शामिल हो जाएं तो उसको हम बोलते हैं असत्य फल। ऐसा इसका उदाहरण है सेब, काजू और नाशपाती। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है कि पादप कली क्या है। ठीक है, पादप कली क्या है? ऑप्शन ए है एक भ्रूणीय टहनी, ऑप्शन बी एक भ्रूणीय पत्ती, ऑप्शन सी एक भ्रूणपोष और ऑप्शन डी एक बीज। तो इसका जो सही आंसर है वह एक भ्रूणीय टहनी। ठीक है, तो जो पादप कली है वह एक भ्रूणीय टहनी है। आगे बढ़ेंगे कि किस वनस्पति विज्ञान में किसी अविकसित प्ररोह को कली या कलिका कहते हैं। ठीक है, जो अविकसित प्ररोह होता है उसी को बोला जाता है कली या कलिका। यह किसी पत्ती के कक्ष पर या तने के अंतिम छोर पर उत्पन्न होती है। ठीक है, पत्ती के कक्ष पर उत्पन्न होगी या तने के अंतिम छोर पर उत्पन्न होगी। आगे बढ़ेंगे कि कॉर्क निम्नलिखित में से किस पेड़ से प्राप्त होता है। ठीक है, तो हमें बताना है कि जो कॉर्क होता है किस पेड़ से प्राप्त होता है। Option A Dalbergia, option B Cedrus, option C Quercus और ऑप्शन सी आर्जीमोन। तो इसका जो सही आंसर है वह क्वेरकस। ठीक है, तो जो कॉर्क होती है वह क्वेरकस से प्राप्त होती है। आगे बढ़ेंगे कि जो कॉर्क है, कॉर्क किससे प्राप्त होती है? ओक नामक वृक्ष की छाल से प्राप्त किया जाता है जिसका वानस्पतिक नाम क्वेरकस सुबर है। ठीक है, तो ओक वृक्ष का जो वानस्पतिक नाम है वह है क्वेरकस सुबर और इसी से प्राप्त होती है कोक। इस पौधे का उत्पत्ति स्थल है भूमध्य सागरीय क्षेत्र। ठीक है, और कॉर्क अनियमित आकार का, पतली भित्ति वाला तथा मोमयुक्त कोशिकाओं वाला होता है।
आगे बढ़ेंगे कि लहसुन का अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है? ठीक है, लहसुन की जो गंध का कारण है वह क्या है? ऑप्शन ए क्लोरो यौगिक, ऑप्शन बी सल्फर यौगिक, ऑप्शन सी फ्लोरीन यौगिक और ऑप्शन डी एसिटिक अम्ल। तो इसका जो सही आंसर है वह सल्फर यौगिक, यानी सल्फर यौगिक के कारण लहसुन में गंध आती है। आगे बढ़ेंगे कि लहसुन की अभिलक्षण में गंध का कारण यौगिक है। ठीक है, गंधक यौगिक जो है वह इसकी गंध का कारण है। इसके अलावा प्याज, सरसों के तेल आदि में भी सल्फर पाया जाता है। लहसुन का तेल बाष्पशील तथा महत्वपूर्ण होने के कारण सक्रिय गुण रखता है। इस तेल में सल्फर की प्रचुर मात्रा पाई जाती है, जबकि ऑक्सीजन का अभाव होता है। ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे कि प्याज के छिलके उतारने में आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करती है। ऑप्शन ए सल्फोनिक अम्ल, ऑप्शन बी सल्फेनिक अम्ल, ऑप्शन सी एमिनो अम्ल और ऑप्शन डी कार्बोलिक अम्ल। तो इसका जो सही आंसर है वह है सल्फेनिक अम्ल। ठीक है, तो जो प्याज के छिलके जब हम निकालते हैं तो आंख में आंसू आ जाते हैं। क्यों आ जाते हैं? क्योंकि जो प्याज होती है, प्याज से एक सल्फोनिक अम्ल होता है, सल्फेनिक अम्ल होता है, वह निष्कासित होता है। आगे बढ़ेंगे कि प्याज काटने पर सिंथेज नामक एंजाइम निष्कासित होता है। सिंथेज एंजाइम प्याज में उपस्थित सल्फॉक्साइड, जो कि एमिनो अम्ल होता है, को सल्फेनिक अम्ल में परिवर्तित कर देता है और यही सल्फेनिक अम्ल अपने को पुनः व्यवस्थित कर आंख में आंसू उत्पन्न करता है। आगे बढ़ेंगे कि जीव चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग क्या है? ऑप्शन ए पुष्प, ऑप्शन बी पत्ती, ऑप्शन सी तना और ऑप्शन डी जड़। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए पुष्प, यानी जीव चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण जो अंग है वह है पुष्प। आगे बढ़ेंगे कि जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग पुष्प है। यह पौधे के प्रजनन में सहायक होता है। एक पुष्प में पुंकेसर और स्त्री केसर मिलकर प्रजनन भागों का निर्माण करते हैं। अगला प्रश्न है कि मिर्च की तीक्ष्णता का क्या कारण है? ठीक है, ऑप्शन ए लाइकोपिन की उपस्थिति, ऑप्शन बी कैप्सेइसिन की उपस्थिति, ऑप्शन सी कैरोटीन की उपस्थिति और ऑप्शन डी एंथोसाइनिन की उपस्थिति। तो इसका जो सही आंसर है वह कैप्सेइसिन की उपस्थिति। जो मिर्च तीखी होती है वह कैप्सेइसिन की उपस्थिति के कारण तीखी होती है। ठीक है, तो मिर्च का तीखा या तीक्ष्ण होना एक क्रिस्टलीय पदार्थ होता है जिसे कैप्सेइसिन कहते हैं। इसके कारण जो मिर्च होती है वह तीखी होती है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।